हेलो दोस्तों, अगर आप भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जैसे कि banking, railway, SSC and other competitive exam, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने नया चैप्टर शुरू किया है दोस्तों, जिसका नाम है अंतःस्रावी तंत्र यानी कि endocrine system. Endocrine system के बारे में जाना है, समझा है। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और पूरी वीडियो अवश्य देखिए। दोस्तों आइए अब हम चैप्टर की शुरुआत करते हैं और वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हमारे चैप्टर का नाम है अंतःस्रावी तंत्र या endocrine system. तो दोस्तों इस चैप्टर में सबसे पहले ग्रंथियां आती हैं, ग्रंथियां या ग्लैंड्स। तो दोस्तों सबसे पहले हम ग्लैंड्स या ग्रंथियां के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों ग्रंथियां यानी कि ग्रंथि की परिभाषा क्या होगी? तो दोस्तों शरीर की वह संरचना जिसका कार्य स्रावण होता है ग्रंथि कहलाती है। दोस्तों स्रावण का मतलब होता है निकालना, किसी चीज का बाहर निकलना या बाहर निकालना। दोस्तों स्रावण का मतलब होता है निकालना, शरीर की वह संरचना जिसका कार्य निकालना होता है या स्रावण होता है, ग्रंथि कहलाती है। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको ग्रंथियां समझ में आ गई होगी। आइए दोस्तों अब हम टाइप्स ऑफ ग्लैंड्स के बारे में जान लेते हैं, यानी कि ग्रंथियों के प्रकार। तो दोस्तों ग्रंथियां तीन प्रकार की होती हैं। नंबर एक बहिःस्रावी ग्रंथि या एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। नंबर दो पे आती है दोस्तों अंतःस्रावी ग्रंथि या endocrine glands. दोस्तों नंबर तीन पे आती है मिश्रित ग्रंथि या मिक्स्ड ग्लैंड्स। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम ग्रंथियों के प्रकार का फर्स्ट पॉइंट के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों हमारा फर्स्ट पॉइंट है बहिःस्रावी ग्रंथि या एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं बहिःस्रावी ग्रंथि या एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। दोस्तों इनका स्रावण शरीर से बाहर किसी सतह पर होता है या शरीर में किसी अंग में होता है दोस्तों, तथा यह तरल रस या एंजाइम का स्त्रावण करती है। दोस्तों, इनके स्त्रावण नलियों द्वारा पहुंचाए जाते हैं। दोस्तों, जैसा कि एग्जाम्पल में बताया गया है। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके एग्जाम्पल के बारे में जान लेते हैं, समझ लेते हैं। दोस्तों, नंबर एक पे है अश्रु ग्रंथि। दोस्तों, यह आंसू निकालने का कार्य करती है। और दोस्तों, नंबर दो पे है पसीने की ग्रंथि। दोस्तों, यह पसीने निकालने का कार्य करती है। और दोस्तों, नंबर तीन पे है तेल की ग्रंथि। दोस्तों, यह हमारे शरीर में तेल निकालने का कार्य करती है। जैसे कि दोस्तों, हमारे चेहरे में तेलीय ग्रंथि पाई जाती है, तो यह तेल निकालने का कार्य करती है। और दोस्तों, नंबर चार पे आती है दुग्ध की ग्रंथि। दोस्तों, यह दुग्ध का स्त्रावण करती है। और दोस्तों, नंबर पाँच पे आती है यकृत और नंबर छः पे आती है जठर ग्रंथि, जो जठर रस का स्त्रावण करती है। और दोस्तों, नंबर सात पे आती है श्लेष्म ग्रंथि, जो म्यूकस का स्त्रावण करती है। और दोस्तों, नंबर आठ पे आती है लार ग्रंथि, जो लार का स्त्रावण करती है। दोस्तों, यह ग्रंथियां तरल रस या एंजाइम का स्त्रावण करती हैं। दोस्तों, इनके स्त्रावण नलियों द्वारा पहुंचाए जाते हैं। आशा करती हूं दोस्तों कि आपको बहिःस्रावी या एक्सोक्राइन ग्लैंड समझ में आ गई होगी। दोस्तों, आइए अब हम दूसरे नंबर की ग्रंथि के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, हमारी सेकंड ग्रंथि है अंतःस्रावी ग्रंथि या endocrine glands. दोस्तों, सबसे पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, अंतःस्रावी ग्रंथि इनके स्त्रावण हार्मोन कहलाते हैं तथा हार्मोन को इन ग्रंथियों द्वारा सीधे रक्त में मिलाया जाता है। दोस्तों, इन्हें नलियों के बिना या नलिका विहीन ग्रंथि कहा जाता है। दोस्तों, इनके एग्जाम्पल कुछ इस प्रकार हैं। नंबर एक पीयूष ग्रंथि, नंबर दो अपटू ग्रंथि, नंबर तीन परा अपटू ग्रंथि और नंबर चार अधिवृक्क ग्रंथि और दोस्तों नंबर पाँच पीनियल ग्रंथि और दोस्तों नंबर छः थाइमस ग्रंथि। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसकी परिभाषा के बारे में समझ लेते हैं। दोस्तों दोस्तों पहली बात तो यह है कि यह हार्मोन कहलाते हैं दोस्तों, तथा हार्मोन को इन ग्रंथियों द्वारा सीधे रक्त में मिलाया जाता है। दोस्तों, यह हार्मोन होते हैं उनको सीधे रक्त में मिलाया जाता है। दोस्तों, पीयूष ग्रंथि वृद्धि हार्मोन होती है। दोस्तों, यह वृद्धि करने का कार्य करती हैं। दोस्तों, पीयूष ग्रंथि से एक हार्मोन निकलता है जो वृद्धि करने का कार्य करता है। दोस्तों, पीयूष ग्रंथि हमारे ब्रेन में स्थित होती है जो दोस्तों एक हार्मोन छोड़ती है। दोस्तों, यह हार्मोन को सीधे रक्त में मिला देती है। दोस्तों, जिससे कि हमारे पूरे शरीर में वृद्धि हो सके, क्योंकि दोस्तों ब्लड हमारे पूरे शरीर में घूमता रहता है, इसलिए पीयूष ग्रंथि वृद्धि हार्मोन को हमारे ब्लड में मिला देती है। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको यहाँ तक की वीडियो समझ में आ गई होगी। दोस्तों, आइए अब हम तीसरी ग्रंथि के बारे में जान लेते हैं, समझ लेते हैं। दोस्तों, हमारी तीसरे नंबर की ग्रंथि है मिश्रित ग्रंथि। दोस्तों, आइए अब हम मिश्रित ग्रंथि के बारे में जान लेते हैं, समझ लेते हैं। दोस्तों, मिश्रित ग्रंथि वह ग्रंथि होती है जो अंतःस्रावी ग्रंथि या बहिःस्रावी ग्रंथि दोनों का कार्य करती है, मिश्रित ग्रंथि कहलाती है। दोस्तों, एग्जाम्पल जैसे कि अग्नाशय और जनन अंग, अंडाशय और वृषण। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको मिश्रित ग्रंथि भी समझ में आ गई होगी। दोस्तों, मिश्रित ग्रंथि दोनों ग्रंथियों का कार्य करती है, बहिःस्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि दोनों का कार्य करती है। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको यहाँ तक की क्लास समझ में आ गई होगी। दोस्तों, पीयूष ग्रंथि यह अग्र मस्तिष्क में हाइपोथैलेमस के नीचे पाई जाती है। दोस्तों, तथा यह खांच जैसी संरचना यानी कि सेला टर्सिका नामक गुहा में पाई जाती है। दोस्तों, इसका आकार मटर के दाने के जैसा होता है और दोस्तों इसका वजन जीरो दशमलव पाँच ग्राम वजनी होता है। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको पीयूष ग्रंथि समझ में आ गई होगी। दोस्तों, इसको इंग्लिश में pituitary gland या मास्टर ग्लैंड कहा जाता है। दोस्तों, आपसे मास्टर ग्लैंड कहा जाए तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि पीयूष ग्रंथि की बात चल रही है। दोस्तों, आइए अब हम जान लेते हैं कि पीयूष ग्रंथि से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं।
दोस्तों, नंबर वन पे आता है सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन। दोस्तों, इसको शॉर्ट फॉर्म में एस टी एच कहा जाता है या वृद्धि हार्मोन कहा जाता है। दोस्तों, सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन की कमी से कौन सा रोग होता है? दोस्तों, इसकी कमी से बौनापन होता है, क्योंकि दोस्तों यह वृद्धि हार्मोन होता है और अगर इसकी कमी हो जाती है तो व्यक्ति बौना रह जाता है। और दोस्तों, अधिकता से भीमकायता या अनिकायता रोग होते हैं। दोस्तों, भीमकायता में व्यक्ति बहुत ही अधिक लंबा हो जाता है और दोस्तों अनिकायता में व्यक्ति लंबे के साथ-साथ मोटा हो जाता है। दोस्तों, आइए अब हम दूसरे हार्मोन के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, दूसरे नंबर का हार्मोन है लैक्टोजेनिक हार्मोन। इसको शॉर्ट फॉर्म में एल टी एच या प्रोलैक्टिन कहा जाता है। दोस्तों, लैक्टोजेनिक हार्मोन के कार्य क्या होते हैं? दोस्तों, यह हार्मोन स्तन ग्रंथियों में दुग्ध का निर्माण करता है। दोस्तों, जैसे कि गर्भवती महिला है, उसमें यह हार्मोन स्तन ग्रंथियों में दुग्ध का निर्माण करता है। आइए दोस्तों, अब हम पॉइंट नंबर थ्री के बारे में जान लेते हैं कि तीसरे नंबर का हार्मोन कौन सा है। नंबर तीन, गोनेडोट्रॉपिक हार्मोन। गोनेडोट्रॉपिक हार्मोन, इसको शॉर्ट फॉर्म में जी टी एच कहा जाता है। दोस्तों, गोनेडोट्रॉपिक हार्मोन का कार्य होता है जनन अंगों की क्रियाशीलता को बनाए रखना। दोस्तों, इसका कार्य होता है जनन अंगों या जनन अंगों की क्रियाशीलता को बनाए रखना। दोस्तों, इसकी कमी से पुरुषों में नपुंसकता हो जाती है और महिलाओं में बांझपन आ जाता है। दोस्तों, आइए चौथे हार्मोन के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, हमारा चौथे नंबर का हार्मोन है एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन या इसको शॉर्ट फॉर्म में ए डी एच या वैसोप्रेसिन हार्मोन कहा जाता है। दोस्तों, इसका कार्य होता है मूत्र से जल का पुनः अवशोषण कर मूत्र की मात्रा को घटाना। दोस्तों, पॉइंट नंबर फाइव आता है, पांचवें नंबर का हार्मोन आता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन। दोस्तों, ऑक्सीटोसिन हार्मोन का कार्य क्या होता है? दोस्तों, इसका कार्य होता है स्तनों में दुग्ध ग्रंथियों से दुग्ध का स्रावण कराना।
दोस्तों, जैसा कि गाय भैंस जब बच्चे को जन्म देती हैं तब आपने सुना होगा कि ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं। दोस्तों, यह इंजेक्शन इसलिए लगाए जाते हैं क्योंकि वह दूध अधिक से अधिक दे सकें। तो दोस्तों, इसका कार्य यही होता है कि दुग्ध ग्रंथियों से दुग्ध का स्त्रावण कराना। दोस्तों, अब यह इंजेक्शन नहीं मिलते हैं क्योंकि दोस्तों इनसे व्यक्ति बहुत अधिक दूध का स्त्रावण कर लेता है और जानवरों का हनन होता है, इसलिए इन पर अब बैन लगा दिया गया है। दोस्तों, आइए अब हम छठवें हार्मोन के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, हमारा छठवें नंबर का हार्मोन है टी एस एच। इसको शॉर्ट फॉर्म में टी एस एच कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। दोस्तों, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन इसका फुल फॉर्म होता है। और दोस्तों, पॉइंट नंबर सेवन पे आता है एम एस एच। इसका फुल फॉर्म होता है मेलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन। और दोस्तों, नंबर आठ पे आता है A C T H. A C T H का फुल फॉर्म होता है एड्रीनो कॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन, इसका फुल फॉर्म होता है। दोस्तों, इनका भी इसी प्रकार का कार्य होता है। दोस्तों, थायराइड ग्रंथि शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है। दोस्तों, यह गले में कंठ के नीचे वायुनाल के ऊपर पाई जाती है। दोस्तों, थायराइड ग्रंथि का वजन 25 ग्राम होता है और दोस्तों यह गुलाबी रंग की होती है। और दोस्तों, इसमें असंख्य पुटिकाएं पाई जाती हैं, जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, जिसमें आयोडीन युक्त घोल भरा होता है। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको यहाँ तक की बातें समझ में आ गई होंगी। दोस्तों, आइए अब हम थायराइड ग्रंथि से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं उनके बारे में जान लेते हैं details में। दोस्तों, नंबर एक पे हार्मोन आता है थायरोक्सिन। दोस्तों, इसको टी फोर के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि टेट्रा आइडोथायरोनिन। दोस्तों, इसके कार्य क्या होते हैं? दोस्तों, इसका कार्य होता है शरीर में उपापचय क्रियाओं का नियंत्रण करना। दोस्तों, इसकी कमी से जड़ मानवता रोग हो जाता है। दोस्तों, जड़ मानवता रोग बच्चों में होता है। दोस्तों, बच्चे की बुद्धि का विकास नहीं होता है जड़ मानवता रोग में। और दोस्तों, एक रोग और होता है मिक्सोडेमा। मिक्सोडेमा रोग वयस्कों में होता है। दोस्तों।
मिक्सोडेमा रोग में व्यक्ति वीकनेस फील करता है। दोस्तों, इस हार्मोन की कमी से तीसरा रोग होता है घेंघा रोग। दोस्तों, घेंघा रोग आयोडीन की कमी से भी होता है और दोस्तों थायरोक्सिन की कमी से भी हो सकता है। दोस्तों, दूसरे नंबर का हार्मोन आता है टी थ्री या ट्राई आइडोथायरोनिन एंड थायरोकैल्सीटोनिन। दोस्तों, इस हार्मोन का कार्य होता है ब्लड में कैल्शियम की मात्रा का नियंत्रण करना। दोस्तों, इस हार्मोन का कार्य होता है ब्लड में कैल्शियम की मात्रा का नियंत्रण करना। दोस्तों, यहाँ पर हमारी थायराइड ग्रंथि समाप्त हुई। दोस्तों, आइए अब हम पैराथायराइड ग्रंथि के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, इसको हिंदी में पराअपटु ग्रंथि कहा जाता है और दोस्तों इंग्लिश में पैराथायराइड ग्लैंड कहा जाता है। दोस्तों, यह ग्रंथि थायराइड के पीछे पाई जाती है तथा संख्या में दो जोड़ी होती है, यानी कि चार होती है। दोस्तों, दो जोड़ी का मतलब चार होता है। और दोस्तों, आकार में मटर के दाने के जैसी होती है। दोस्तों, इससे दो प्रकार के हार्मोन निकलते हैं। नंबर एक, पैराथार्मोन। दोस्तों, इस हार्मोन का कार्य होता है ब्लड कैल्शियम को बढ़ाता है। दोस्तों, यह हार्मोन ब्लड कैल्शियम को बढ़ाता है। और दोस्तों, दूसरे नंबर का हार्मोन होता है कैल्सीटोनिन। दोस्तों, कैल्सीटोनिन हार्मोन ब्लड कैल्शियम को घटाता है। दोस्तों, यहाँ पर हमारी पराअपटु ग्रंथि या पैराथायरॉइड ग्लैंड समाप्त हुई। आइए दोस्तों, अब हम चौथे नंबर की ग्रंथि के बारे में जान लेते हैं, समझ लेते हैं। दोस्तों, हमारी चौथे नंबर की ग्रंथि है एड्रीनल ग्लैंड या अधिवृक्क ग्रंथि। दोस्तों, आइए हम एड्रीनल ग्लैंड के बारे में जान लेते हैं, समझ लेते हैं। दोस्तों, एड्रीनल ग्रंथि यह ग्रंथि किडनी के ऊपर पाई जाती है। दोस्तों, संख्या में एक जोड़ी टोपीनुमा आकार की एक से दो इंच लंबी तथा सात से आठ ग्राम की वजनी होती है। दोस्तों, एड्रिनल ग्रंथि जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है कि किडनी के ऊपर आपको जो टोपी जैसी संरचना दिखाई दे रही है, इन्हीं को हम एड्रिनल ग्रंथि या अधिवृक्क ग्रंथि कहते हैं। दोस्तों, इन ग्रंथियों को काटने पर दोस्तों जब हम इन ग्रंथियों को बीच में से काटते हैं तो यह इस प्रकार की संरचना दिखाई देती है, जैसा कि आपको नीचे के डायग्राम में दिखाई दे रहा है। दोस्तों इसके बाहरी भाग को कॉर्टेक्स कहा जाता है तथा आंतरिक भाग को मेड्यूला कहा जाता है। दोस्तों अधिवृक्क ग्रंथि के दो भाग होते हैं, पहला भाग कॉर्टेक्स और दूसरा भाग मेड्यूला होता है। दोस्तों कॉर्टेक्स वाला भाग बाहर की ओर स्थित होता है और दोस्तों मेड्यूला वाला भाग भीतर की ओर स्थित होता है। आइए दोस्तों अब हम जान लेते हैं कि कॉर्टेक्स वाले भाग से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं। दोस्तों पहले नंबर का हार्मोन निकलता है मिनरेलोकॉर्टिकॉइड। मिनरेलोकॉर्टिकॉइड हार्मोन निकलता है। दोस्तों इसको जीवन रक्षक हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों यह हार्मोन शरीर में खनिज तथा जल की मात्रा का नियंत्रण करता है। और दोस्तों दूसरे नंबर का हार्मोन आता है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। दोस्तों यह हार्मोन शरीर में ग्लूकोज की मात्रा का नियंत्रण करता है। और दोस्तों तीसरे नंबर का हार्मोन आता है लिंग हार्मोन या सेक्स हार्मोन। दोस्तों नर में एंड्रोजन का निर्माण करता है और दोस्तों मादा में यह एस्ट्रोजन का निर्माण करता है। दोस्तों यह द्वितीयक लैंगिक हार्मोन होते हैं। दोस्तों ये थे कॉर्टेक्स वाले भाग से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं। दोस्तों आइए अब हम मेड्यूला वाले भाग से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं उनके बारे में जान लेते हैं details में। दोस्तों मेड्यूला वाले भाग से पहला हार्मोन निकलता है एड्रीनेलिन। एड्रीनेलिन हार्मोन निकलता है। दोस्तों इसको लड़ो उड़ो हार्मोन भी कहा जाता है और दोस्तों इसको आपातकालीन हार्मोन या संकटकालीन हार्मोन भी कहा जाता है। दोस्तों यह हार्मोन ब्लड ग्लूकोज लेवल को बढ़ाकर तुरंत ऊर्जा देने का कार्य करता है। दोस्तों दूसरे नंबर का हार्मोन आता है नॉन एड्रीनेलिन या नॉन एपिनेफ्रिन। दोस्तों यह हार्मोन एड्रीनेलिन की मात्रा को घटाकर ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है। दोस्तों यहाँ पर हमारे हमारे मेड्यूला वाले हार्मोन भी खत्म हुए। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको यहाँ तक की क्लास समझ में आ गई होगी। दोस्तों, पीनियल ग्रंथि शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है और दोस्तों पीनियल ग्रंथि मटर के दाने के जैसी होती है। और दोस्तों इसका वजन जीरो दशमलव तीन से जीरो दशमलव पाँच ग्राम के मध्य होता है। और दोस्तों पीनियल ग्रंथि मस्तिष्क में पाई जाती है। और दोस्तों पीनियल ग्रंथि का अन्य नाम तीसरा नेत्र और जैविक घड़ी कहा जाता है। दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि तीसरा नेत्र या जैविक घड़ी के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों आपका सही जवाब हो जाएगा पीनियल ग्रंथि। दोस्तों पीनियल ग्रंथि का कार्य सोने एवं जागने की क्रिया का नियंत्रण करना होता है। और दोस्तों पीनियल ग्रंथि से हार्मोन मेलेटोनिन नाम का हार्मोन निकलता है। आइए दोस्तों अब हम दोस्तों आइए अब हम अगले नंबर की ग्रंथि के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों हमारी अगले नंबर की ग्रंथि का नाम है थाइमस ग्रंथि या थाइमस ग्लैंड। तो दोस्तों आइए हम थाइमस ग्रंथि के बारे में जान लेते हैं, समझ लेते हैं। दोस्तों यह ग्रंथि दोनों फेफड़ों के मध्य सीने में पाई जाती है। दोस्तों यह ग्रंथि बच्चों में आकार में बड़ी होती है तथा आयु में वृद्धि के साथ-साथ आकार में घटती जाती है। और दोस्तों बुढ़ापे तक यह ग्रंथि विलुप्त हो जाती है, यानी कि समाप्त हो जाती है। दोस्तों इससे थाइमोन या थाइमोसिन नामक हार्मोन निकलता है, जबकि जिसके द्वारा टी लिम्फोसाइट्स का निर्माण होता है। दोस्तों आशा करती हूँ कि आपको थाइमस ग्रंथि भी समझ में आ गई होगी। दोस्तों यहाँ पर हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.